So hi guys, hope you are doing well. मैं हूं नवनीत राय। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Sony Alpha seven Mark three के बारे में। इसकी, इसको कैसे हम वीडियो के लिए सेटअप कर सकते हैं इस कैमरे को, उसके बारे में बात करेंगे। ये पूरी की पूरी वीडियो सेटअप ट्यूटोरियल है तो थोड़ा सा लंबी हो सकती है, तो आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा और बिना वक्त गवाए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो that will be very appreciate, आप मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर लें। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
हैं। सबसे पहले हम मेनू मेनू में जाएंगे, मेनू बटन दबाएंगे। उसके बाद फिर ये देखिए मेनू में जाने के बाद हमें सेकेंड ऑप्शन जो ये वीडियो के लिए होता है इस पर हमें जाना है। ये देखिए हम इस पर आ गए सेकेंड ऑप्शन पे। तो सबसे पहला हमारा हो गया एक्सपोजर मोड। एक्सपोजर मोड को हमें हमेशा रखना है मैनुअल एक्सपोजर पे, जबकि आप जब भी पहले कैमरा लोगे तो ये प्रोग्राम मोड पे रहता है, इधर कहीं रहता है प्रोग्राम मोड पे या ऑटो मोड पे रहता है, तो इसको हमें कर लेना है मैनुअल एक्सपोजर पे, ठीक है। ये ये हो गया। उसके बाद फिर दूसरा क्या करना है, एक्सपोजर मोड जो ये ये छोड़ दीजिए, फाइल फॉर्मेट इसको चेंज करना हमें। तो यहाँ पे देखिए फाइल फॉर्मेट होता है X X A V C S four K, X A V C S H D और A V C H D, ठीक है। ये तीन ऑप्शन हमें मिलता है। तो ये फोर के जो होता है, फोर के पे अगर आप करते हो तो थोड़ा सा हाई क्वालिटी की वीडियो मिलेगी, और X A V C S H D में आप कर सकते हो, इसमें भी सही वीडियो है। और उसके बाद फिर अगर आपके पास कार्ड कमी है या फिर आपको कम से कम क्वालिटी की वीडियो चाहिए तो आप A V C H D पे कर सकते हो, ठीक है। लेकिन एक चीज़ हम आपको बता दें, जो X A V C S four K और X A V C S H D है तो उसमें आपको एम पी फोर रैपर का वीडियो मिलेगी, ठीक है। और वहीं पे अगर आप A V C H D पे जाते हो तो एम टी एस की वीडियो मिलेगी, जो कि एम टी एस सारे सॉफ्टवेयर में नहीं चलता है, उसको फिर कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको। अदरवाइज़ अगर आपको एम पी फोर पे चाहिए तो एम पी फोर आपका सारे सॉफ्टवेयर में चलता है और स्मार्टफोन में भी चलता है। तो मैं मैं रिकमेंड करूँगा कि X X A V C S H D पे आप रख सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम जाते हैं रिकॉर्डिंग सेटिंग पे। रिकॉर्डिंग सेटिंग पे आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन दिया हुआ है, fifty P M, fifty P, fifty M B P S, fifty P, twenty five M B P S, ऐसे ये सारी चीज़ें दिया हुआ है। आप इसमें एक चीज़ समझ, समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए ये हमारा फिफ्टी, फिफ्टी फ्रेम है, फिफ्टी एम बी पी एस मतलब फिफ्टी फ्रेम का रिकॉर्डिंग है, और फिफ्टी एम बी पी एस भी जो उसका बिट रेट है वो सेम है। और वहीं पे अगर आप चाहें तो फिफ्टी फ्रेम और twenty five M B P S मतलब जो आपका रिकॉर्डिंग रेजुलेशन है उससे हाफ ये होगा, एम बी पी एस होगा, जो बिट रेट होगा उसका होगा उससे हाफ होगा। तो इसमें थोड़ा सा क्वालिटी थोड़ी सी डाउन होती है। और वैसे ही यहाँ पे देखिए ये, ये सबसे हाई वो होता है twenty five M B P S, twenty five frame और फिफ्टी एम बी पी एस, मतलब आपका ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे शूट होना ही है। जैसे अगर आप नॉर्मली शूट करते हैं तो ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे ही शूट करते हैं।
और उसके बाद जो है फिफ्टी एम बी पी एस, मतलब वो उसका बिट रेट ज़्यादा डबल का है, तो ये काफ़ी अच्छी वीडियो बनती है। वैसे ये जैसे ये फिफ्टी फ्रेम के लिए है, फिर ट्वेंटी फाइव फ्रेम के लिए, देखिए ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे आपको sixteen M B P S पे भी जाएगा आपका। जैसे अभी कैसे क्विक मोशन या हाई स्पीड या फिर टाइम लैप्स शूट करते हैं तो उस समय हमारा सिक्सटीन बिट बिट पे ऑटोमेटिक चला जाता है। तो ये सबसे कम क्वालिटी होता है sixteen M B P S. उसको अगर आपको चाहिए कि मतलब कम से कम कार्ड यूज़ हो और ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट फुटेज नहीं है तो आप इस पर भी शूट कर सकते हैं। तो वैसे ये देखिए fifty frame, twenty five frame और हंड्रेड हंड्रेड फ्रेम उसके लिए दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको सेट कर सकते हैं। वैसे मैं रिकमेंड करूँगा आपको नॉर्मली शूट के लिए twenty five F P frame fifty M B P S, ठीक है, इसको सेट करके आप रखें। और फिर उसके बाद आप आता है एस एन क्यू सेटिंग, ठीक है। तो एस एन क्यू सेटिंग में क्या होता है, रिकॉर्डिंग सेटिंग होता है हमारा ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी, आपको जिस पे भी शूट करना है उस पर आप रखिए, लेकिन ये ट्वेंटी फाइव फ्रेम रिकमेंडेड होता है कि ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे आप शूट कर सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जाता है फ्रेम रेट। देखिए ये रिकॉर्डिंग सेटिंग जो है वो मेन आपकी रिकॉर्डिंग सेटिंग जो होती है वो कैमरे का प्रोजेक्ट सेटिंग होता है, ठीक है। उसके बाद ये जो फ्रेम रेट होता है इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हो। तो ऊपर नीचे करने का मतलब क्या होता है, जैसे अगर twenty five F P S पे है तो नॉर्मल शूट कर रहा है, जैसे प्रोजेक्ट फ्रेम और ये जो एफ पी एस होता है वो अगर सेम रहेगा तो नॉर्मल शूटिंग कैमरा करेगा। अगर इसके बाद अगर आपको टाइम लैप्स करना है तो टाइम लैप्स से आप one one F P S, two F P S, three F P S ऐसा करके ये आप कर सकते हो। और वहीं अगर आपको हाई स्पीड शूट करना है तो hundred hundred F P S, fifty F P S ऐसा यहाँ से आप कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जैसे आपका ये जब भी आप कर लेते हो तो ये आपका मैनुअल मोड पे या मूवी मोड पे नहीं शूट होगा, ये आपको करना पड़ेगा ऊपर से, जो ऊपर यहाँ पे दे रखा है यहाँ पे, वहाँ से आपको एस एन क्यू मोड पे करना होगा। उसके बाद आप, आप जो है हाई हाई स्पीड या टाइम लैप्स मोड पे आप शूट कर सकते हैं, ठीक है। उसके ठीक है, फिर उसके बाद चलते हैं पेज नंबर टू पे। पेज नंबर टू पे आप देखेंगे यहाँ पे ये दिया हुआ है A A F drive speed. A F drive speed को हमेशा फास्ट रखिए, क्योंकि जब भी आप किसी भी सब्जेक्ट पे जब जब भी हमारा कैमरा मूव होता है तो ये फोकस कितना, जो ऑटो फोकस है वो कितना फास्ट जाए, तो उसके लिए तीन ऑप्शन दिया हुआ, स्लो, नॉर्मल और फास्ट। तो स्लो वाला है तो आराम से फोकस शिफ्ट होगा, नॉर्मल वाला है तो नॉर्मल नॉर्मली एक शिफ्ट होगा, और फास्ट फास्ट है तो फटाक से फोकस शिफ्ट होगा। तो कभी भी वीडियो जल्दी से फोकस शिफ्ट ही करते हैं तो इसके लिए फास्ट पे रख देंगे। फास्ट पे रखने के बाद फिर उसके बाद हम जाते हैं ए एफ ट्रैक सेंस पे। इसको आप रखेंगे रिस्पॉन्सिव पे, ये जबकि पहले से स्टैंडर्ड पे होता है। रिस्पॉन्सिव पे रखे रखने से क्या होता है कि ये जल्दी से रिस्पॉन्स करता है। कभी भी हम दूसरे सब्जेक्ट पे कैमरा जब भी मूव करते हैं तो जब भी हम हमारा कैमरा जो ट्रैक होता है, जब भी हमारा कैमरा मूव होता है दूसरे सब्जेक्ट की, की तरफ, तो रिस्पॉन्सिव फोकस ये करे, ठीक है, उस पर हम कर देते हैं। उसके बाद फिर हम जाते हैं ऑडियो रिकॉर्डिंग पे। ऑडियो रिकॉर्डिंग सबसे ज़रूरी चीज़ होता है जब भी हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो ऑडियो रिकॉर्डिंग पे जाने के बाद आपको ये ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन रखना है, ठीक है। ऑन रखने के बाद फिर ये देखिए ऑडियो लेवल के लिए पूछ रहा है, ऑडियो लेवल क्या है। तो कभी भी ये रिकॉर्डिंग रखने के बाद अगर आप एक्सटर्नल माइक यूज़ करते हैं तो एक्सटर्नल माइक के लिए आपका इलेवन, ये इलेवन से सिक्सटीन तक के बीच में हमें अच्छा साउंड मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको इलेवन से सिक्सटीन के बीच में हम उस समय चेक करते हैं जहाँ पे हम होते हैं, वहाँ पे एम्बियंस कैसा आ रहा है, कैसा माइक मिल रहा है, वह वैसा चेक करके उसको हम सेट कर लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम जाते हैं ऑडियो लेवल डिस्प्ले पे, ठीक है। तो ये डिस्प्ले कभी भी ऑन रखते हैं। डिस्प्ले ऑन रखने से होता क्या है कि हम हमारा जब भी ये देखिए ये जो लेबल है ना, ये लेबल हमें शो होगा। अगर आपको लेबल नहीं चाहिए तो ऑफ कर सकते हैं, लेकिन वीडियो के टाइम पे लेबल दिखता है तो उसे ये पता चलता है कहीं वो पीक तो नहीं पकड़ रहा है, कहीं वो लास्ट में जैसे होता है ना कि टी करके आवाज़ आ गई या फिर कुछ ऐसा हुआ, तो उस वजह से ये लेबल अगर आपका सही से चल रहा है तो इसका मतलब कि आपका साउंड सही आ रहा है, ठीक है। फिर उस अभी हम इसके बाद बाद जाते हैं पेज नंबर थ्री पे। पेज नंबर थ्री पे आपको करना है ऑडियो आउटपुट टाइमिंग, ये लाइव लाइव पे रखना है। और फिर विंड नॉइस रिडक्शन इसको ऑफ रखना है। जब भी हम विंड पे शूट करते हैं तो इसको ऑन करते हैं, लेकिन अगर ज़रूरत पड़े तो ही ऑन रखना है, क्योंकि हमारा जो साउंड, जो हमारी आवाज़ है उसको भी ये दबा देता है, तो उसको मोस्टली ऑफ रखते हैं। और फिर उसके बाद हम जाते हैं, ये देखिए ये मूवी, उसके बाद हम जाते हैं मूवी विद डब्ल्यू शटर, इसको ऑन रखते हैं। इसको ऑन रखने से होता क्या है कि जो आपका जो शटर बटन है उसको रिलीज़ करते ही आपका जो कैमरा है वो रिकॉर्डिंग मोड पे चला जाता है। ये होता क्यों है, जब भी हम गिम्बल पे कैमरा लगाते हैं उस समय कैमरा जो है वो ये मूवी की जो बटन है, यहाँ यहाँ से एक अलग से बटन दिया है मूवी के लिए, लेकिन ये दबाने को प्रॉब्लम होता है। तो ये अगर शटर बटन ही है तो शटर बटन से भी मूवी रिकॉर्ड हो सकती है, तो इस वजह से इसको ऑन रख देते हैं हम। उसके बाद हम चलते हैं पेज नंबर फोर पे। पेज नंबर फोर पे आपको आने के बाद करना क्या है कि ये जो देखिए स्टडी शॉट है, इसको हमें ऑन रखना होता है। ऑन जिसे अगर हम स्टैंड पे शूट कर रहे हैं या फिर हैंडल शूट कर रहे हैं तो ये ऑन रखने से क्या होता है कि हमारा जो वीडियो है वो स्टेबलाइज होता है। और अगर बाई चांस अगर आप जब भी गिम्बल पे जाते हो तो गिम्बल पे उस समय गिम्बल के जा, पे जाते टाइम इसको ऑफ करना ज़रूरी होता है, उस समय ध्यान से इसको ऑफ कर दें। अदरवाइज़ ये जब भी स्टडी का हैंडल कर रहे हैं या फिर आप स्टैंड पे कर रहे हैं तो इसको ऑन रखें, ठीक है। फिर उसके बाद हमें जाना है, इसको ऑटो पे रख दीजिए, सही है। फिर हम मीनू से बैक आ जाते हैं, एक बार और मीनू। इसके बाद हम चलते हैं अगले पेज पे। पेज नंबर फाइव में कुछ नहीं है आपको करने के लिए। पेज नंबर सिक्स पे जाते हैं। पेज नंबर सिक्स पे जाने के बाद ये देखिए यहाँ पे फाइंडर प्लस मॉनिटर का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे जब भी आप जाते हैं तो एक ये ऑप्शन होता है ऑटो पे। ऑटो पे करने से क्या होता है, जब भी आप वीफाइंडर के पास अपना फेस ले जाते हैं या फिर वीफाइंडर कैसे भी करके बंद होता है तो ये जो डिस्प्ले है वो बंद हो जाता है। और वहीं वीफाइंडर मैनुअल पे जाएंगे तो सिर्फ वीफाइंडर दिखेगा, मॉनिटर नहीं आएगा। और मॉनिटर मैनुअल पे करेंगे तो सिर्फ मॉनिटर आएगा, व्यू फाइंडर नहीं आएगा। तो हमें मूवी मोड पे जब भी हम मूवी शूट करते हैं तो उस समय हमें मॉनिटर चाहिए होता है, तो मॉनिटर मोड पे रखेंगे। क्योंकि होता क्या है, जब भी हम गिम्बल गिम्बल पे लगाते हैं तो गिम्बल का मोटर जब भी पास में आता है तो मॉनिटर बंद हो जाता है। उसको लगता है कि हम हमारा फेस उसके पास गया है, तो सेंसर के थ्रू मॉनिटर बंद हो जाता है। तो हमें मॉनिटर पे ही रखना है, व्यू फाइंडर पे नहीं रखना है अगर मूवी हम शूट करें तो, जिसकी जिससे कि हमारा मॉनिटर लगातार हमें दिख सके, ठीक है। तो इसको मॉनिटर मोड पे रखेंगे। फिर उसके बाद हम देखते हैं ग्रिड लाइन। ग्रिड लाइन अगर आपको ऑन करना है तो आप ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको रूल ऑफ थर्ड ग्रिड में फॉलो करना है तो उसको कर सकते हैं, स्क्वायर ग्रिड में कर सकते हैं। इस तरह से आपको जैसे डिस्प्ले पे जो ग्रिड आता है वो ग्रिड आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे पेज नंबर सिक्स पे रिकॉर्डिंग मीडिया सेटिंग है। आप सिस्टम में पेज नंबर सिक्स पे आप देखेंगे तो रिकॉर्डिंग मीडिया सेटिंग है, उसमें जाएंगे। उसमें जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे कि स्लॉट वन दिया हुआ है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे slot one slot two set कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इसके साइड में दो दो ऑप्शन दिया हुआ कार्ड के लिए, तो नीचे स्लॉट वन तो ऊपर स्लॉट टू दिया हुआ है, तो आप उसको वहाँ से सेट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग मोड जो दिया हुआ वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टैंडर्ड दे के रखा है। दूसरा चीज़ की अगर आप सेट करना चाहते हैं तो साइमल्टेनियसली आपको दोनों में वीडियो फ़ोटो दिखेगा और साइमल्टेनियसली दोनों में वीडियो आपका रिकॉर्ड होगा। अगर मतलब जो सेम वीडियो इसमें भी और उसमें भी, मतलब कार्ड वन कार्ड टू में दोनों में सेम वीडियो रिकॉर्ड होगा। और अगर आप चाहें तो साइमल्टेनियसली एक में वीडियो और एक में फ़ोटो रिकॉर्ड होगा। और फिर अगर आप शॉर्ट करना चाहते हैं तो शॉर्ट कर सकते हैं आप, एक में रॉ और दूसरे में जेपीजी, या फिर पहले में रॉ और दूसरे में पहले में जेपीजी और दूसरे में रॉ, ऐसा कर सकते हैं। और वहीं पे अगर ऐसा करना चाहते हैं कि एक में फ़ोटो हो दूसरे में वीडियो, तो ऐसा भी आप सेटअप कर सकते हैं, जिससे कि आपका एक नंबर में फ़ोटो होगा और दूसरे नंबर में दूसरे कार्ड में वीडियो होगा, ऐसा आप सेट कर सकते हैं। ये, ये मुझे ये पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आता है ये मेनू। आप जैसा चाहें वैसा उसको सेट करके अलग-अलग कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे ऑटो स्विच मीडिया है, इसको ऑन करके रखना चाहिए, जिससे कि क्या होता है कि हमारे पास कभी-कभी कार्ड फुल हो जाता है और हम शूट कर, कर रहे होते हैं उस समय हमें पता नहीं चल पाता है कार्ड फुल हो जाता है, फिर हम कार्ड, कार्ड चेंज करने के चक्कर में हमें लेट हो जाता है, ठीक है। तो वह उस टाइम में हमें हमारे कैमरे में दोनों कार्ड पड़ा हो और हम हमें उसको चेक करने की ज़रूरत नहीं, ये ऑटोमेटिक स्विच हो जाएगा, ठीक है। उस तरह से हम कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे ये देखिए slot, slot one slot two दिया हुआ है, तो स्लॉट वन में अभी देखिए मैं मेरे एक ही कार्ड में फ़ोटो और वीडियो दोनों आ रहा है, तो उसके हिसाब से इसने दिखाया कि फ़ोटो एंड वीडियो दोनों एक सिंगल कार्ड में आ रहा है, ठीक है। अब फिर ये, ये हो गया यहाँ से। तो दोस्तों ये, ये लगभग ये नॉर्मल सेटिंग्स हैं जो, जो कि हमने किया, और इस तरह से आप ढेर सारी सेटिंग कर सकते हैं। और अभी देखिए ये हमें कस्टम, कस्टम बटन भी सेट करने के लिए इतना वो है, तो ये, ये कस्टम बटन जो है ये मूवी पे जाके ये, ये सारी सेटिंग है। ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि एक वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसके बाद वाली वीडियो आप ज़रूर देखें जिसमें मैं कस्टम वीडियो के बारे में बताऊँगा। और उसके बाद मैं आपको इस इसी उसके अगले वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैमरे का जो रिकॉर्डिंग फॉर्मेट है उसके बारे में, ठीक है।
तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक। अगली वीडियो में और भी इतनी चीज़ें हम दिखाएंगे आपको। अगर आप भी कुछ सेटिंग एक्सप्लोर करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं, मैं उसको अगली वीडियो में मेंशन करूंगा। और अगर वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही आप दोस्तों को शेयर करें जिससे कि उनका भी हेल्प हो सके। Thank you so much.